हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके पास भी एसबीआई का कोई भी क्रेडिट कार्ड है और आप अपने SBI Credit Card का जो बिल है उसे आप EMI में convert करना चाहते हो? तो मैं भी अपने SBI Credit Card ka bill EMI में convert करना चाहता हूँ। तो चलिए मैं आप लोगों को लाइव करके दिखाता हूँ कैसे आप अपने SBI Credit Card के बिल को EMI में convert कर सकते हो और साथ में कितने महीने का EMI यहाँ पे किया जा सकता है और इसका इंटरेस्ट रेट कितना होगा, वो सब इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो यहाँ मैं एसबीआई कार्ड का जो एप्लीकेशन है उस पर लॉगिन हो गया हूँ, आप भी लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पे आपका क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा, जैसे कि यहाँ पे मेरा क्रेडिट कार्ड का जो लिमिट है वो शो कर रहा है और यहाँ मैंने कितना लिमिट यूज़ किया है वो यहाँ पे शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ टोटल अमाउंट ड्यू शो करेगा, इसके बाद यहाँ मिनिमम अमाउंट ड्यू शो करेगा और लास्ट पेमेंट डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा, मैंने लास्ट पेमेंट कितना किया था वो यहाँ पे शो करेगा और इसके बाद payment date, last payment date यहाँ पे शो करेगा। तो यहाँ पे अगर आप अपने बिल को जो है EMI में convert करना चाहते हो तो यहाँ भी आपको एक ऑप्शन दिखेगा पे इन EMI बोल के, आप इस पर क्लिक करके भी जा सकते हो, या फिर यहाँ नीचे आपको होम के पास में एक EMI and मोर का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ EMI and मोर पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, एक है बैलेंस ट्रांसफर और एक है फ्लेक्सी पे। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का जो बिल है उसे अपने बैंक अकाउंट पे ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो यहाँ बैलेंस ट्रांसफ़र पे क्लिक करके आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देना होगा, मतलब इंटरेस्ट थोड़ा देना होगा। तो अपने क्रेडिट कार्ड का पैसा अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने का जो प्रोसेस है वो मैं आगे आप लोगों को एक वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आज के इस वीडियो में हम अपने बिल को कैसे EMI में convert करेंगे इसके बारे में देखेंगे। तो यहाँ नीचे आपको एक फ्लेक्सी पे का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ अपने बिल को EMI में convert करने के लिए यहाँ आप फ्लेक्सी पे पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये पेज निकल कर आएगा आपके सामने, फ्लेक्सी पे का जो पेज है वो निकल कर आएगा आपके सामने। यहाँ पे लिखा है select transactions to convert to EMI। तो यहाँ पे आपने इस महीने जितना भी ट्रांजैक्शन किया होगा वो यहाँ पे सारा लिस्ट दिखाई देगा। जैसे कि मेरे यहाँ पे मैंने शायद से ट्रांजैक्शन किया था तो यहाँ पे छः ट्रांजैक्शन दिखा रहा है। अगर आपने एक ट्रांजैक्शन किया होगा तो यहाँ पे एक ही ट्रांजैक्शन शो करेगा। तो यहाँ पे आप कौन कौन से ट्रांजैक्शंस को EMI में convert करना चाहते हो वो यहाँ आप बॉक्स पे टिक करके सिलेक्ट कर सकते हो।
या फिर अगर आपको सभी में टिक लगाना है तो यहाँ आप सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे तो ये जो सभी ट्रांजेक्शन है ये यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। या फिर आप यहाँ से मैनुअली भी सिलेक्ट कर सकते हैं कौन कौन सा ट्रांजेक्शन को आप ईएमआई में convert करना चाहते हो। जैसे कि आप यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे टिक कर सकते हैं। जैसे कि मैं इस दोनों ट्रांजेक्शन्स को ईएमआई में convert करना चाहता हूँ तो मैं इस दोनों पे टिक करूँगा। और यहाँ ऊपर आपको सभी डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा। जैसे कि यहाँ पे अवेलेबल ट्रांजेक्शन्स जो है वो सिक्स है, मतलब यहाँ पे टोटल जो है वो सिक्स ट्रांजेक्शन्स मैंने किया था। और इसके नीचे है सिलेक्टेड ट्रांजेक्शन्स, मतलब कितना ट्रांजेक्शन यहाँ पे हमने सिलेक्ट किया है वो यहाँ पे दिख रहा है। जैसे कि यहाँ पे टू ट्रांजेक्शन्स दिख रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे दो ट्रांजेक्शन्स को सिलेक्ट किया है। और यहाँ एक एलिजिबल अमाउंट दिखा रहा है जो कि है seven thousand seven hundred seventy nine rupees. ये जो बिल है ये टोटल मेरा जो सिक्स ट्रांजेक्शन्स है ये सभी ट्रांजेक्शन्स का मिला के ये जो अमाउंट है ये होता है seven thousand seven hundred seventy nine rupees. और इसके नीचे है सिलेक्टेड अमाउंट फोर थाउजेंड। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हमने दो ही ट्रांजेक्शन्स को सिलेक्ट किया है और इन दोनों ट्रांजेक्शन्स का जो बिल है वो टोटल होता है फोर थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पे इसलिए यहाँ पे फोर थाउजेंड रुपीज़ शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप अपने मुताबिक जितना भी ट्रांजेक्शन्स को ईएमआई में convert करना चाहते हो वो यहाँ से आप सिलेक्ट करोगे। मैं यहाँ पे सभी ट्रांजेक्शन्स को जो है ईएमआई में convert करूँगा। तो यहाँ मैं सिलेक्ट ऑल पे क्लिक किया तो यहाँ पे सभी जो है ये सिलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे टोटल अमाउंट भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे एलिजिबल अमाउंट और वो सिलेक्टेड अमाउंट वो सेम हो गया है। इसके बाद यहाँ नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये पेज निकल कर आएगा आपके सामने। यहाँ टोटल अमाउंट शो करेगा कितना है वो। इसके नीचे आपको टेन्योर शो करेगा, मतलब कितने महीने का आप ईएमआई करना चाहते हो वो यहाँ से आप सिलेक्ट करोगे। इसके बाद प्रोसेसिंग फ़ी आपको शो करेगा, यहाँ पे कितने महीने में कितना प्रोसेसिंग फ़ी आपको देना होगा वो यहाँ पे शो कर रहा है। इसके बाद इंटरेस्ट रेट यहाँ पे शो करेगा कितना इंटरेस्ट रेट आपको देना होगा। जैसे कि यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है वो है सिक्स महीने का, मतलब सिक्स मंथ का ईएमआई अगर आप करते हो तो यहाँ पे आपको प्रोसेसिंग फ़ी जो है वो seventy seven point eighty rupees देना होगा और इसका इंटरेस्ट रेट twenty point five percent लगेगा। ऐसे ही इसके नीचे है ट्वेंटी फोर मंथ्स, मतलब दो साल का जो है वो आप ईएमआई कर सकते हो। इसमें भी प्रोसेसिंग फ़ी सेम है और इंटरेस्ट रेट भी सेम होगा। इसी तरह से एटीन ईयर्स के लिए भी आप ईएमआई कर सकते हो, या फिर बारह महीने का भी कर सकते हो, नौ महीने का भी कर सकते हो और तीन महीने का भी आप यहाँ पे कर सकते हो। और यहाँ पे सभी में जो है वो प्रोसेसिंग फ़ी सेम है और इंटरेस्ट रेट भी लगभग सेम ही है। और यहाँ लिखा है your monthly EMI will be one thousand three hundred seventy five point twenty eight rupees. इसका मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पे सिक्स मंथ का जो ईएमआई है वो चूज करते हो तो यहाँ आपको हर महीने इतना अमाउंट आपको देना होगा। और ये जो अमाउंट है ये आपको छः महीने तक कंटिन्यू पे करना होगा। और अगर आप यहाँ पे ट्वेंटी फोर मंथ्स को सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे जो है ई एम आई वो थोड़ा कम हो गया है three hundred ninety five point ninety seven rupees. और ये अमाउंट आपको हर महीने करके दो साल तक आपको देना होगा। और अगर आप यहाँ पे एटीन मंथ्स करते हो तो यहाँ पे इतना ई एम आई आपको पे करना होगा मंथली अट्ठारह महीने तक। तो इसी तरह से यहाँ पे आप बारह महीने के लिए भी ई एम आई कर सकते हो, नौ महीने के लिए भी कर सकते हो या फिर तीन महीने के लिए भी कर सकते हो। लेकिन यहाँ आप जितना ज़्यादा महीने का ई एम आई करोगे उतना ही ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देना होगा। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे ट्वेंटी फोर मंथ्स पे टिक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर मंथ्स चूज़ करोगे तो यहाँ पे हमको three hundred ninety five point ninety seven rupees pay करना होगा। तो यहाँ मैं कैलकुलेटर में जाके आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ मैं E M I amount type करता हूँ, three hundred ninety five point ninety seven rupees था और इसके साथ मैं ट्वेंटी फोर मंथ्स को मल्टीप्लाई करूँगा तो यहाँ पे टोटल मुझे पे करना होगा nine thousand five hundred three rupees. लेकिन मेरा जो अमाउंट है वो टोटल है यहाँ पे seven thousand seven hundred seventy nine point ninety six rupees. तो इस अमाउंट को मैं इससे माइनस करूँगा seven thousand seven hundred seventy nine point ninety six sorry ninety six rupees. तो मुझे इतना अमाउंट एक्स्ट्रा पे करना होगा one thousand seven hundred twenty three rupees. और अगर मैं इस जगह पे तीन महीने का जो ई एम आई है वो सिलेक्ट करता हूँ तो मुझे मंथली कितना पे करना होगा two thousand six hundred eighty one point thirty three rupees point thirty three into three months. तो यहाँ मैं टोटल पे करूँगा eight thousand forty three point ninety nine rupees और मेरा जो बिल है वो है seven thousand seven hundred seventy nine point ninety six rupees. तो यहाँ मैं उसको माइनस कर देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे थ्री मंथ्स का अगर मैं टेन्योर यहाँ पे रखता हूँ तो मुझे एक्स्ट्रा खाली two thousand sixty four point three rupees देना होगा। लेकिन वहाँ अगर मैं ट्वेंटी फोर मंथ्स को सिलेक्ट करता हूँ तो मुझे लगभग one thousand seven hundred something pay करना होगा एक्स्ट्रा। तो यहाँ पे आप जितना भी टेन्योर को ज़्यादा करेंगे उतना ही आपका लॉस होगा, क्योंकि आपको एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा चार्जेस देना होगा। तो आप अपने मुताबिक यहाँ से कोई सा भी एक टेन्योर को सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे थ्री मंथ्स को सिलेक्ट करूँगा और इसके बाद यहाँ नीचे अप्लाई पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ आपको एक बार वेरीफाई करने के लिए बोला जा रहा है। यहाँ टोटल अमाउंट शो करेगा आपका कितना बिल है।
और इसके बाद ईएमआई यहाँ पे शो करेगा मंथली आपको कितना देना होगा। जैसे कि मुझे यहाँ पे two thousand six hundred eighty one point thirty three rupees per month देना होगा और इसका जो इंटरेस्ट रेट है वो twenty point twenty five percent per annum होगा। इसके बाद टेन्योर मैंने यहाँ पे थ्री मंथ्स को सिलेक्ट किया था, मैं तीन महीने का ईएमआई करूँगा। और यहाँ पे मुझे प्रोसेसिंग फ़ी भी ninety one point eighty rupees लगेगा, लेकिन वहाँ पे जो है प्रोसेसिंग फ़ी वहाँ पे थोड़ा कम था, सेवेंटी थ्री या फिर सेवेंटी फोर समथिंग था। उसके साथ जो है एटीन परसेंट जी एस टी यहाँ पे ऐड होकर ninety one point eighty rupees show कर रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे सभी क्लियर है। इसके बाद यहाँ I agree पे टिक करेंगे और यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे। लिखा आ गया है congratulations, you have successfully booked a FlexiPay for an amount of seven thousand seven hundred seventy nine point ninety six rupees. और इसके नीचे लिखा है you now need to pay an E M I of two thousand six hundred eighty one point thirty three per month for three months. मतलब मुझे यहाँ पे per month two thousand six hundred eighty one rupees pay करना होगा तीन महीने तक। और इसके नीचे लिखा है your service request number is इतना, तो ये जो है ये आपका सर्विस रिक्वेस्ट नंबर है which has been sent to your registered mobile number. और ये जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी सेंड किया गया है, या फिर आप इस नंबर को यहाँ से आप कॉपी करके सेव करके रख सकते हो फ्यूचर रेफरेंस के लिए। इसके नीचे लिखा है your request would be processed in three working days. मतलब ये जो आपने रिक्वेस्ट किया है, मतलब हमने जो रिक्वेस्ट किया है अभी ईएमआई में convert करने के लिए, ये थ्री वर्किंग डेज में मुझे कंफर्म करेंगे। इसके नीचे यहाँ आपको व्यू ईएमआई शेड्यूल एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी डिटेल्स जो है वो फिर से यहाँ पे शो करेगा, जैसे कि आपका टोटल अमाउंट कितना है, बुकिंग डेट आपने कौन सी तारीख को बुक किया है, इसके बाद इंटरेस्ट रेट यहाँ पे शो करेगा, इसके बाद ईएमआई कितना होगा वो यहाँ पे शो करेगा, इसके बाद टोटल इंटरेस्ट चार्ज मतलब कितना इंटरेस्ट हमें देना होगा वो यहाँ पे शो कर रहा है। जैसे कि मुझे यहाँ पे टोटल जो है two hundred sixty four point three rupees देना होगा। इसके बाद यहाँ टोटल नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट्स दिखा रहा है, जैसे कि मैंने तीन महीने का किया था तो मुझे यहाँ पे थ्री दिखा रहा है। इसके बाद यहाँ नीचे गो टू होम पे क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर से यहाँ पे फ्लेक्सी पे पे क्लिक करके देखते हैं तो यहाँ पे लिखा आ गया है there are currently no transactions to convert to FlexiPay. मतलब यहाँ पे फिलहाल कोई भी ट्रांजेक्शन्स नहीं है जिससे हम ईएमआई में convert करें, क्योंकि हमने सभी ट्रांजेक्शन्स को जो है अभी ईएमआई में convert करने के लिए रिक्वेस्ट सेंड किया था, मतलब बुक किया है। तो यहाँ पे आपका जो रिक्वेस्ट है वो तीन दिन के अंदर आपको कंफर्म किया जाएगा। इसके बाद जैसे ही आपका जो बिल है वो ईएमआई में convert हो जाएगा तो यहाँ पे आपका जो ईएमआई है वो यहाँ पे शो करेगा कितना ईएमआई आपको पे करना होगा। इसके बाद यहाँ आप पे नाउ पे क्लिक करके अपना ईएमआई को जो है वो पे कर पाओगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे करके आप अपने SBI credit card का bill को ईएमआई में convert कर सकते हो।
तो आई होप हमारे वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और किसी नए टॉपिक के साथ फिर मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।